हे दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, आपके प्लांट भी अच्छे होंगे। आज का हमारा प्लांट है सकुलेंट। इस प्लांट को हम मदर ऑफ़ थाउज़ेंड प्लांट बोलते हैं और इसका बॉटनिकल नाम है ब्रायोफिलम। मेरे हस्बैंड बॉटनी से हैं तो प्लांट के जो भी बॉटनिकल नाम होते हैं मैं उनसे ही पूछ के आपको बताती हूँ। और देखिए, अब मेरा प्लांट देखिए, ये जो प्लांट है इसने ये सारे छोटे छोटे पौधे हैं वो अपनी पत्ती की एजेज पे कर रखे, लीफ की एजेज पे बना रखे। इस प्लांट की एक यही खासियत है कि इसको ना तो बीज की ज़रूरत होती है, ना पोलिनेशन की ज़रूरत होती है। ये खुद ही अपने पौधे बना लेते हैं और ये खुद ही अपने पौधे बनाते हैं। इस प्रोसेस को हम वेजिटेटिव प्रोपेगेशन बोलते हैं। और इसको मदर ऑफ़ थाउजेंड इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये एक पौधे से हज़ारों पौधे एक साथ बना देता है। ये देखिए, इसकी लीफ है, कुछ पौधे अभी नए हैं, कुछ थोड़े खिले हुए हैं, कुछ अभी तक पूरी तरह से बंदी हैं, ये पूरी तरह से खिले भी नहीं है। ये देखिए, बीच में है जो पूरी तरह से दो ही पत्ती खिली है, बाकी पूरा बंद है। ये इसी तरह से चार पत्ती का फूल है, चार पत्ती का पौधा है। एक पत्ती इस साइड आएगी, एक इस साइड आएगी और इसी तरह से अपने ब्यूटी बिखेरता रहता है। देखिए, और जब हम इसको पूरा देखते हैं तो एक छो बड़े से फ्लावर के जैसा दिखता है। अपनी मेरी हथेली के बराबर का बड़ा दो चार पत्ते हैं और एक बड़ा फूल, जैसे कमल का फूल होता है उसमें पत्तियाँ होते हैं, वैसे हम लोग अगर अचानक से देख के वहाँ से निकल जाएँ तो ऐसा ही लगता है कि हरा कोई हरे रंग का फ्लावर है, लेकिन ये फ्लावर नहीं है फ्रेंड्स, ये एक पौधा है। ये खुद से ही अपने पौधे बना लेता है। और जब जब इसके लीफ ज़्यादा मोटी हो जाती है थोड़ी सी, जैसे आपको दूसरी वाली दिख रही है येलो कलर की, तो इस तरह से लीफ होती है तो इसकी ये सारी छोटे छोटे पौधे हैं वो अपने आप नीचे झड़ जाते हैं, या तो अपने गमले में झड़ जाते हैं या फिर कहीं नीचे गिर जाते हैं। जहाँ ये गिरते हैं वहीं पे ग्रो होना शुरू हो जाते हैं। इनको हल्की सी डस्ट मिलनी चाहिए, उसी में अपनी रूट निकालने लग जाते हैं। और इस लीफ पे ही अगर ये थोड़े से बड़े यानी सात चार पांच पत्ती वाला हो जाएगा तो यहीं पे इसके रूट नीचे दिखने लग जाएगी हमें। जब तक ये पत्ती को नहीं छोड़ेगा, जब तक इसको पत्ती नहीं छोड़ेगी ये दूर नहीं जाएगा, ये पत्ती के पास ही रहेगा। देखिए अब नीचे से तीन पत्तियां और निकल रही है। जब वो भी इस साइज़ की होंगी तो उसमें भी ऐसे ही फ्लावर की तरह छोटे छोटे प्लांट आ जाएंगे। ये देखिए, ये इसी तरह से ऊपर से दिखाई देता है। अब देखिए अंदर से इतनी बड़ी निकल आई वो पत्ती, और अब ये थोड़े दिन में ही पाँच सप्ताह भर में ये पत्तियाँ इतनी बड़ी हो जाएगी। अब देखिए जो इसके नीचे गिरे हुआ है वो इसके गमले में गिरे हुए हैं। और देखिए इनमें सब में इन्होंने सबने अपनी छोटी छोटी रूट्स बना लिए, इनमें सब में रूट आ गई है। ये देखिए इन सब में रूट आ गई है।
ये अगर मैं इसको इसी गमले में रखूँगी तो इसी में सर्वाइव कर जाएँगे, लेकिन वो उतने अच्छे से ग्रो नहीं हो पाएँगे, इसलिए मुझे इनको निकाल के छोटे गमले में, वैसे मैं शुरुआत डिस्पोजल से करती हूँ, छोटे-छोटे उसमें डालती हूँ, फिर जब गमला वो पूरा भर जाता है, डिस्पोजल पूरा भर जाता है, तो फिर मैं इसको बड़े गमले में ट्रांसफ़र करती हूँ, जिससे इसकी लीफ बड़ी हो जाए, बड़ी-बड़ी हो जाए और बहुत सारे प्लांट आए। ये देखिए छोटे-छोटे बहुत सारे हैं, पर मैं इनको निकालूंगी और इनको सबको डिस्पोजल में सेपरेट सेपरेट डाल दूँगी। ये देखिए इतना अच्छा प्लांट है। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, इंस्टाग्राम पे डीएम कीजिए। Thank you so much friends, thank you.